गुड इविनिंग इस्टुडेंट्स हाव आज हम लोग चैप्टर फोर का दा मैजिक टूल के बारे में रीट करेंगे दा मैजिक टूल इजे सेट ऑफ स्पेशल एफेक्ट्स जादू इपकरन एक विशेज प्रभाव का एक शमू है जब हम लोग को टूल बार से सेलेक्टर सोज डिफरेंट मैजिक एफेक्ट्स तो सेलेक्टर क्या होता है जो होता है जो चैन करता होता है वह विवेन परकार के अलग-अलग जादू दिखाता है यूज आप एंड डाउन बटन्स तू चूज एनी एफेक्ट किसे भी इफेक्ट को चुनने के लिए प्रभाव को चुनने के लिए उपर और नीचे बटन का यूज किया जाता है उपयों किया जाता है देन डिपेंडिंग अनदा इफेक्ट तब वे अधार पर एदर ड्रेग एरांड दा पिक्चर और सिंपली क्लीक दापिक्चर वान्स त्यु क्लाइट अधार दो तब पैक्ट के अधार पर ठीचर को ड्रेग करें ड्रेग और पिक्चर के चारों तरफ ड्रै करें और सिंपली क्लिक दा पिक्चर वांस और किक्चर को पिक्चर को चितर को सिंपली एक बार क्लिक करें तो अप्लाइदा इफेक्ट कोई भी इफेक्ट लागू करने के लिए पिक्चर के चारों तरफ लागू करने के लिए एक बार पिक्चर को क्लिक करें और अप्लाइदा इफेक्ट को अप्लाइब करेंगे जादू के प्रभाव का एफेक्ट करेंगे डालेंगे you also hear different sounds on using different magic effects मतलब आप जो है विभीन परकार के sounds और विभीन परकार के magic tools को उपयोग के परभाव को देख सकते हैं और सुन सकते हैं you have already used the fill magic effect to fill colors in a picture मतलब आप अल्रेडी यूज कर चुके हैं मतलब अल्रेडी उपयोग कर चुके हैं and the fill fill the magic effects और magic effects को fill to fill colors in a picture मतलब आप विभीन जादू परकार के जादू का उपयोग करने magic tool के परभाव को उपयोग करने पे किसी चीतर में रंग को fill करे करने के लिए जाद चीतर में रंग को fill करने के लिए किसी magic tool का उपयोग करेंगे let us learn to some magic effects आये हम कुछ magic प्रभाव को उपयोग मैजिक जो होता है उसके प्रभाव को उपयोग करना सिखे bricks यह जो क्या है bricks है it है there are two types of bricks effect it का प्रभाव जो होता है वो दो परकार की होता है just click the type you want and drag in the drawing canvas बस just मतब उस पे type करेंगे जो आप चाहते हैं and drag in the drawing canvas और उसे drawing canvas में drag करेंगे उसे drawing canvas में खीचेंगे next page आपका है flower flower means full use this effect the draw colorful flowers मतलब इस effect का यूज करके colorful flowers को draw करेंगे choose the color and drag और जस्ट click in the drawing canvas मतलब कलर को चूज करेंगे और ड्रेक दर जस्ट click in the drawing canvas और जस्ट drawing canvas में इस picture को ड्रेक करेंगे रंगिन फूलों को अकरसित करने के लिए हम इस प्रभाव का उप्योग करेंगे मतलब इस effect का उप्योग करेंगे रंग चूनेंगे और खीचेंगे ड्रेंग के नवास में क्लिक करेंगे मतलब कोई भी magic टूल से क्या करेंगे colors flowers को choose करके उसको drawing के नवास में fill करेंगे फिर इस तरह से हम drawing के नवास में जो जगा होता है drawing area होता है वहां पर हम grass को भी ड्रेग कर सकते हैं use this effect to draw grass click or drag in the drawing के नवास मतलब magic tool का यूज करेंगे इस effect का मतलब क्या हुआ magic tool का यूज करके हम drawing के नवास में grass को effect डालेंगे next rails rails मतलब drawing के नवास में इस तरह की काम rails की पटरियों जैसा भी रिल जैसा भी बना सकते हैं this effect is used to draw rail tracks in the drawing canvas इस effect का यूज करके आप drawing के नवास में rail की पटरियों को भी खीच सकते हैं खीचा के लिए उपयोग किया जा सकता है magic tool का उपयोग जो है न ड्रोइंग के नवास में रिल की पटरियों को भी खीचने में किया जा सकता है next आपका है rainbow this effect is used to draw a rainbow in the drawing canvas इस effect का उपयोग drawing canvas में rainbow का use rainbow का draw करने के लिए भी किया जाता है चेकमेट use the many drawing tools as possible and create an interesting drawing in order to understand tux paint more deeply इसमें कई परकार के drawing tool का इस्तेमाल किया जाता है और tux paint को और अधिक गहडाई से समझने के लिए दिल्चस्पी जित दिल्चस्प करके drawing area drawing बनाया जा सकता है इमतर ड्रोइंग के नवास में निक्स्ट आपका है यूज आफ दा सॉब टूल बॉप